हेलो एवरीवन, जय साई राम। आज मैं आपको जो रेसिपी शेयर कर रही हूँ वो मम्मी और दीदी की रेसिपी है, जो है कुरकुरी चकली। तो देखिए दीदी इसे कैसे बनाने वाली है। तो देखिए दीदी ने जो कटोरे से आटा लिया हुआ था चकली का, वही सेम कटोरे से वो पानी नाप रही है और इसे हम उबालने के लिए रखेंगे। तो चार कटोरा उसने आटा लिया हुआ था, चार कटोरा उसने पानी लिया हुआ है और सेम चार बड़े चम्मच उसने तेल लिया था, जिसमें दो कट दो चम्मच मेथी का दाना है, दो चम्मच अजवाइन है, दो छोटे चम्मच हल्दी है, तीन बड़े चम्मच लाल मिर्च पाउडर है, एक छोटा चम्मच हींग है, एक छोटा चम्मच जीरा है और स्वाद अनुसार नमक है। इसे अच्छी तरीके से उबलने देंगे। अब ये पानी उबल चुका है मसाले वाला, तो इसमें थोड़ा थोड़ा करके दीदी चकली का आटा डाल रही थी। चकली का आटा कुछ इस तरीके का रेडी हो गया था, तो उसे दीदी ढक के पका रही थी। ढक के पकाने के बाद ये कुछ इस तरीके का हो गया था, तो इसे अब थोड़ा सा अच्छे से मिक्स कर रही है दीदी। मिक्स करने के बाद इसे एक पतीले में निकाल लेंगे। पतीले में निकालने के बाद इसे तो ठंडा होने के बाद आटे जैसा गूंध लेंगे। तो देखो दीदी ने इस तरीके का आटे को गूंद लिया है। Then ये आटा रेडी हो चुका था, तो इसे कुछ देर के लिए रख दिया था ढक के। Then फिर चकली के सांचे में इसने भर के मैं इसे इस तरीके से चकली राउंड राउंड निकाल रही थी। तो देखिए चकली इस तरीके से निकल रही है अच्छी तरीके से। तो इसे आप जैसा चाहे वैसा शेप दे सकते हैं। वैसे चकली का शेप तो राउंड होता है, तो मैं इसे राउंड शेप दे रही थी। तो देखिए अब इसे बाकी की चकली भी रेडी कर ले। तो चकली कंप्लीट हो चुकी है, तो अभी इसे हम फ्राई कर लेते हैं। तो देखिए तेल गरम करने के लिए पहले ही रख दिया था दीदी ने, अब इसे वो तेल में डाल रही है। तेल इतना रखिएगा जितना चकली उसमें फ्राई हो जाए और अच्छे तरीके से फ्राई हो जाए। तो देखिए सारी चकली को इसमें डाल दिया है। चकली डालने के बाद ये इस तरीके का इसे फ्राई करना है कि वह हल्का ब्राउन हो जाए। तो देखिए इस तरीके का हो गया है। तो दीदी अभी चकली को बाहर निकाल रही है। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत टेस्टी लग रही थी ये। तो इसे ट्राई करना और मुझे कमेंट्स में बताना ये कैसी लग रही थी और कैसी बनी है और आपने इसे ट्राई किया क्या। तो देखिए अब चकली कैसे बनी है। सो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलना। मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय। जय।